पर कुम्भ होता है, जिसे देशी भाषा में कंधा या काद कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे हम्प कहते हैं, इसके कुम्भ के अंदर सूर के तुनाडी होती है, वैदिक विज्ञान के अनुसार कहा जाता है, सूर के तुनाडी बहरी वातावरन से आवशक औशधिय पदार को ग्रहन कर उन्हें दुग्ध मूत्र और गोबर में उत्पन्न करती है जो अधिक से अधिक पॉष्टिक गुणकारी एवं उपयोगी सिद्ध होते हैं इस नाडी की वजह से देशी गाय के मूत्र में तामबा और दूद घी में स्वन लवन पाए जाते हैं जिसकी कारण दे इन प्रकार के पदार्थों की उपलब्धी गाय के दूद में होती है जैसे 6 प्रकार के विटमिन्स 8 प्रकार के प्रूटिंस 25 प्रकार के खनीज 21 प्रकार के अमीनो एगज़ चार प्रकार के फासफोरस और दो प्रकार के कलुकोस इत्यादी ये सूरे केतु नाड़ी, सौरमंडल के सूरे, चंद्रमा, तथा भ्रमान के सभी चमकते या टिम्टिमाते तारों, ग्रहों, उपक्रहों के उर्चाओं, तथा प्रकाश की क्रिणों को ग्रहन करके गाय को प्रदान करती है, जिसके कारण देशी गाय से दूज, दही, घी, एवं गोबर जैसे अत्यदिक लाबकारी पदार्थ प्राप्त होते हैं, ये कुम्भ, अत्वा कांधिया कंधा, तथा सूरे केतु नाड़ी, विदेशी नसल की गायों में बिलकुल नहीं पाए जाते हैं, इनकी पीट सपाठ होती है, देशी गाय की गर्दन के मीचे लटक की नर्म एवं कोमल तवचा होती है, जिसे गल कंबल कहते हैं, ये गल कंबल गाय को अत्यधिक तापमान से बचाती है, गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोदक शमता को बढ़ाती है, ये गल कंबल विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है, आम तोर पर लंबे होते हैं जबकि विदेशी गाई के कान आम तोर पर छोटे होते हैं। देशी गाई के सिंग आम तोर पर लंबे एवं पिरामीड के आकार के होते हैं, जो वास्तविक तोर पर मजबूत बुनियाद का काम करते हैं, एवं भ्रमांड ये तरंगों को ग्रहन कर उन्हें पंच गव्वे के लिए सही उर्जा में परिवर्थित कर देते हैं। ज्यादातर विदेशी नसल की गाई में सिंग होते ही नहीं हैं, कुछ नसल में पाए जाते हैं, लेकिन अत्यदिक छोटे आकार में, जिसके कारण भ्रमांड ये तरंगों को ये ग्रहन नहीं कर पाती हैं। देशी गाई का मुखमंडल गोलाकार होता है, जो दिखने में अच्छा लगता है, और विदेशी गाई का मुखमंडल चप्ता होता है, जो दिखने में भद्दा लगता है। देशी गाय की आवाज मधुर एवं मनमोहक होती हैं, विदेशी गाय की आवाज करकरी एवं अप्रिय लगती हैं, देशी गाय की खुरें छोटी होती हैं, और जो एक दूसरे से काफी लगी होती हैं, जो वातावर्ण के अनुसार सुरक्षा प्रदान करती हैं, विदेशी ग गाय काफी बुद्धी शील होती हैं। देशी गाय की प्रक्रती या स्वभाव में अपने बच्छडे के प्रती इसने और प्यार का बंधन इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है। विदेशी गाय वैज्ञानिक दृष्टी से बुद्धी शील नहीं होती हैं। और ये धालने में सक्षम होती है। विदेशी गाय में सुरक्षा प्रदान शक्ती कम होती है। जिसके कारण वो भारत के किसी भी मौसम के अनुकूल अपने को धालने में सक्षम नहीं होती है। देशी गाय में शारिरिक शक्ती और स्फूर्ती अत्यधिक होती है। जिसके कारण बगेर ठके काफी दूर तक विचरण कर सकती हैं। विदेशी गाय में शाररिक शक्ती और स्फूर्ती कम होती है, जिसके कारण ये काफी दूर तक विचरण नहीं कर सकती और ठक जाती हैं। देशी गाए एवं विदेशी गाए के बीच में एक विशेश अंतर पाया जाता है देशी गाए चारों और सकारात्म कूर्जा फैलाती है जिससे वातावरन शुद्ध एवं शांति पूर्ण हो जाता है जबकि विदेशी गाए में ये उर्जा नहीं होती है भारतिय कुम्भ या कांधे वाली गाय अक्सर सफेद रंकी पाई जाती है देशी गाय आमतोर पर कम मात्रा में खाना खाती है और संतोलित मात्रा में पाने पीती है इस प्रकार कम एंटिबाटिक्स के सेवन करने से देशी गाय में प्रतिरोधक शम्ता अधिक होती है देशी गाय से उपलब्ध पंच गव्य वास्तविक रूप से शुद्ध एवं सुगंधित होते हैं जबकि विदेशी गाय का पंच गव्य उत्तेजक, मलजनित, दुरगंध और गंदगियों से भरा होता है देशी गाय कीट पतंग जैसे जीवों से मुक्त रहती है और मुक्त ही चरती है मक्खी एवं मच्छरों को भगाती है इसका कारण देशी गाय के शरीर में अंदरूनी ग्लैंट से पैदा होने वाली तैलिय पदार्थों जैसी फिसलन होती है जिससे इनका शरीर साफ सुथरा रहता है जबकि विदेशी गाय गंदी रहती है और मक्खी मच्छर उसके चारों और भिंभिनाते रहते है ये बात इसपश्ट लिये है कि भारत्य देशी गाय देखने में चमकदार और तेजस्वी लगती है जबकि विदेशी गाय डरावनी और गुस्यली लगती है देशी गाय की पीठ सुन्दर और गोलाकार होती है जबकि विदेशी गाय की पीठ कुछ अजीब सी कोणाकरिती की होती है भारतिय देशी गाय का गोबर एक प्रकार की पतली परत से ढखा होता है जो सुगंधित लगती है, जबकि विदेशी गाय का गोवर दुरगंधित होता है, देशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में एटू कहा जाता है, मनुष्य के लिए सदा, सेवनिय तथा स्वास्ते वर्धक होता है, और विदेशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में A1 कहा जाता है, सेवन में संधे और प्रश्ण जनक है। यहाँ पर पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि A2 दूद और A1 दूद क्या है। जीब विज्ञान के अनुसार भारत्य देसी गाई के 209 तत्व के DNA में 66 पद परिस्थित अमिनो एसिद प्रोलीन पाया जाता है। किसी कारणवश जब गाई के DNA में प्रोलीन अमिनो एसिद हिस्टिदिन के साथ उत्परिवर्तित हो गया तो इस प्रक्रिया को म्यूटेशन कहते हैं। भारत्य देसी गाई के दूद में प्रोलीन अपने स्थान 66 पर बहुत द्रडता से आग्रह पूर्वक अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित अमिनो एसिद आइसोलियोसीन से जुड़ा रहता है। परन्तु जब प्रोलीन के स्थान पर हिस्थिदीन आ जाता है तब इस हिस्थिदीन में अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित आईसोलियोसीन से जुड़े रहने की प्रभल लिक्षा नहीं पाई जाती। इस इस्थिदी में ये अमीनो एसिद हिस्थिदीन मानव शरीर की पाचन क्रिया में आसानी से तूट कर बिखर जाता है। इस प्रक्रिया में एक साथ अमीनो एसिद का छोटा प्रोटीन स्वच्छंद रूप से मानव शरीर में अपना अलग स्थित्व बना लेता है। जो मानव स्वास्थे पर अपनी श्रेनी के दूसरे अफीम जैसे ही नशीले तत्वों जैसा दुश प्रभाव डालता है। जिस दूद में ये विशेला मादक पदार BCM7 पाया जाता है, उस दूद को एवन दूद का नाम दिया गया है। ये एवन दूद उन विदेशी नसल की गायों में पाया जाता है, जिनके डियने में सरसठ स्थान पर प्रोलीन ना होकर हिस्तिडीन होता है। भारतिय देशी गाय के दूद में BCM7 नाम का विशेला मादक तत्व नहीं पाया जाता। इसलिए इसे A2 दूद कहा गया है। हाल ही में National Bureau of Animal Genetic Research ने बयान दिया है कि भारतिय देशी नसल की गायों का दूद उत्तम गुण वत्ता से भरपूर है। शोध कारें को प्रमानित करने के लिए वैज्यानिकों ने देशी नसल की गायों का व्यापक विशलेशन किया। और बताया कि भारतिय देशी नसल की गाय उत्तम गुण संपन दूद प्रदान करती है। जबकि विदेशी गायों के दूद में मानव स्वास्ते के लिए उत्तम गुण नहीं पाये जाते। एटू दूद में अधिक मात्रा में ओमेगा 6 फैटी एसिट यानि ओमेगा 6 चरबी अमल पाये जाता है। भारतिय देशी नसल की गाय पूण तहा एटू दूद उत्पन करती है। जिसमें कम मात्रा में BCM7 पाया जाता है। जबकि विदेशी गायों में इसकी मात्रा अधिक रहती है। और ये गाय एवन दूद ही उत्पन करती है। एवन दूद मनुष्य की शरीर में पहुँचकर दो या अधिक प्रकार के अमीनो एसेट उत्पन करता है। जिने हम टेप्टाइड या BCM7 कहते हैं। ये मानव शरीर के अंदर पहुँचकर गंभीर बिमारियों को उत्पन करते हैं। एक लिटर एवन दूद में 24-32 ग्राम कैसीन पाए जाते हैं और जिसमें 9-12 ग्राम BCM7 लगभग 2 चाय के चम्मच पाए जाते हैं जो शरीर के लिए हानिकारक हैं। भारतिय देसी गाय के दूद में अत्यधिक मात्रा में पौश्टिक तत्व पाए जाते हैं जैसे cytokines और उप्योगी खनेच तत्व जो शरीर के लिए बढ़ती शक्तियों को प्रदान करते हैं। मानव शरीर के लिए आदर्ष, पून, केल्शियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दो अनुपात एक होनी चाहिए। जबकि एवन दूद में कैल्शियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में तस अनुपात एक है, जो मानव शरीर के लिए अत्यधे खाने का रख है, मैगनिशियम शरीर के लिए इस्थिर्ता वस्संतुलन का काम करता है, पाचन शक्ति को बढ़ाता है, खोन में न शरीर कमजोर और स्थूल हो जाता है, ये मनुश्य के रक्तचाप को अन्यमित कर देता है, जिससे किसी को भी हार्ट अटैक या हार्ट फेल हो सकता है, मैगनिशियम मानव शरीर के लिए अति आवश्यक है, क्योंकि इसकी प्रक्रिया में 300 से अधिक उपकारी प्रक्रिया सं इशा कम होती है, एवन दूद के सेवन से मानव शरीर में गंभीर बिमारिया उत्पन हो जाती है, जैसे एक्ने, एक्सिमा, अपर रेस्परेटरी, इन्फेक्शन्स, अस्थमा, एलर्जीज, ब्रॉंकाइटस, डाइबिटीज, काडियक प्रॉब्लम्स, मैंटल डिसॉडर् आकिसंस, ब्रॉंकाइब म्लॉब्ल मैंटन जोड्रिबटी आक्सिंस, अउबटी, स्कीजोफरीनिय, र्तियोह थे स्कीजोफरीनिय, एंटनी जोड्रेमन काइब टॉर्क्सन्स, मॉल्ड़ कर दॉलर्थे हैं, एंटम नेय शर्टिंव्लॉण, मैंटनस प्क्रॉण, प्रॉ झाल झाल